नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। उत्तर प्रदेश के इटावा पहुंचे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कन्नौज से लोकसभा सांसद akhilesh yadav ने नीट एग्जाम और आरक्षण के मुद्दे को लेकर bjp सरकार पर जमकर हमला बोला। इस दौरान मीडिया से बातचीत करते हुए सपा प्रमुख akhilesh yadav ने भाजपा पर देश में आरक्षण के खिलाफ काम करने का आरोप लगाते हुए कहा कि जब से भाजपा सत्ता में आई है उन्होंने आरक्षण के साथ छेड़छाड़ की है। साथ ही उन्होंने आरक्षण के मुद्दे के बाद neetpaperleak मामले पर भी सरकार पर जमकर निशाना साधा। akhilesh yadav ने यह भी कहा कि वे आरक्षण के मूल सिद्धांतों के खिलाफ काम कर रहे हैं। भाजपा पीडीए यानी पिछड़ा दलित आदिवासी के आरक्षण के साथ छेड़छाड़ कर रही है। वे लगातार ऐसा कर रहे हैं। उन्हें पता चल गया है कि जागरूक नागरिक उनके खिलाफ मतदान कर रहे हैं। कुलपति के रूप में पीडीए परिवार का कोई सदस्य नहीं है। JNU में 15% से अधिक पीडीए कर्मचारी हैं। वे पीडीए के पक्ष में नहीं हैं। उन्होंने ये भी कहा कि कम से कम नीट का एग्जाम तो नीट एंड क्लीन हो, क्योंकि यह भविष्य के हमारे डॉक्टर बनने जा रहे हैं। हमारे स्वास्थ्य की जिम्मेदारी इनके कंधों पर होगी। इसके साथ ही पूर्व सीएम akhilesh yadav ने कहा, वह जनता जिसने संविधान बचाने के लिए मतदान किया, उन्हें भरोसा दिलाते हैं कि संविधान पर कभी भी आंच आएगी तो समाजवादी लोग जनता के साथ खड़े दिखाई देंगे। भारतीय जनता पार्टी जब से सरकार में आई है, उनका एक-एक फैसला अगर देखें तो उसमें आरक्षण के साथ खिलवाड़ हुआ है। आरक्षण की मूल भावना के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है। पिछले चुनाव में हम सभी लोगों ने यह मांग की थी कि जाति जनगणना हो, जनगणना के हिसाब से सभी को हक और सम्मान मिले, यही हमारा संविधान कहता है। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9news।